हेलो किसान सात्यों इंडियन टेक्निकल फार्मिंग चैनल में आज आपका स्वागत है जहां पर बात होती है केवल और केवल किसान की मेरा नाम दलभीर है और मेरे इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मेरे इस यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंग है और आज मैं खित्ती से जुड़ी एक नई वीडियो लेकर आया हूँ और इस वीडियो में आज मैं आपको पॉइनेर पंतारी से चारीश प्रैटी की कुछ विशेशता हैं बताता हूँ इस वीडियो को अन तक जुरूर देखे ताकि आपको खित्ती से जुड़ी से भी जानकारी प्राप्त हो अगर आप चैनल पर नए हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेर, कमेंट वाज चैनल को सब्सक्राइब जुरूर करे ताकि एनने किसानों को खित हाइबराइड वराइटी पंतारी से चैनल के बारे में विस्तार से बात करेंगे, दोस्तों डूपोंट पॉइनर दुनिया के 90 देशों में काम करते हैं और बात में सब्सक्राइबराइड वर्सों में इसने अलग-अलग पसलों के लिए अलची पैदा बार देने वाली ने की रोग पर तिरोदक समता काफी अच्छी है, पाड़े में भी यह शुरक्सित रहती है, यानि जब बर्प वापाला गिरता है तो दूसरी सुर्षों के मुकाबले इसमें नुक्सान होने के सबावना काफी कम होती है, इसमें पोद्य का पुटाव सुर्वात से ही काफी अ हो जाती है, उद्द्य के उचाई 160 संटीमेटर से 180 संटीमेटर होती है, पैदावार की बात करें तो 12 से 16 किंटल पर अंकड होती है, और पत्ती अंकड के हिसाब से यह अच्छा उत्पादन देने में ऐसक्सम है, तेली मातरा इसमें 42% होती है, यानि सबसे अधिक तेली मात मातरा इसमें पाई जाती है, तेली मातरा बढ़ाने को लेकर सरसों में सलफर का उप्योग करना अतियां ताव सका है, एक एक अक्टुबर से 10 नॉवंबर तक इसकी बुआई कर सकते हैं, एक अंकड के लिए 1 किलो बीज की मातरा प्रयापत रहती है, पंकति से पंकति की कर त्यार हो जाती है, दोस्तों इस प्रकार से से 45-46 सरसों की यह वराइटी का फिया अच्छी वराइटी है, क्योंकि विपरित प्रिष्टियों में भी अच्छा उत्पादन देती है, यदि आप इस प्रकार से खेत किसान से जुड़ी सभी जानकारी प्राप्त करना चाहत हो, हमारे साथ लगातार जुड़े रहे, तो इंडियन टेक्निकल फार्मिंग चैनल को और से सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक, शेव और कमेंट करें, आजगी वीडियो में इतना ही मिलते हैं, अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ और नए टोपिक के हुआ है